So now students, अभी तक हमने ये देखा है कि आप Adsense पे registration कैसे करवा सकते हैं, अपनी वेबसाइट को एसोसिएट कैसे कर सकते हैं Adsense के साथ, और फिर आप how you can start money, earn money out of it, कैसे आप डॉलर कमा सकते हैं जैसे ही लोग आपकी वेबसाइट पे, ब्लॉग पे क्लिक करना शुरू करेंगे, जैसे ही आपके ब्लॉग पे, वेबसाइट पे ट्रैफिक आना शुरू होगी। Now this is one thing. इसके साथ जो Adsense का प्रोग्राम है, as I have said earlier, कि क्योंकि अब विजिटर्स या वो लोग जो इंटरनेट पे मौजूद हैं उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है, नियरली यू नो 4 बिलियन और 4.5 बिलियन यूजर्स हैं इंटरनेट के ऊपर। So now it comes with a responsibility, it comes with responsibility would be a lighter word, यानी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक ज़रा यू नो आसान लफ्ज़ होगा, मैं थोड़ा सा हार्श वर्ड यूज़ करता हूँ कि कुछ रिस्ट्रिक्शन है। रिस्ट्रिक्शन से मुराद ये है कि बेसिकली Adsense का काम ये है कि आपने कुछ आर्टिकल पब्लिश किया या कुछ कंटेंट टू प्रिसाइजली आपने पब्लिश किया और गूगल उसके अगेंस्ट आपको पैसे दे रहा है, that is a good part. लेकिन द, द ट्रिकियर पार्ट और वो हिस्सा या वो चीज़ जिसके बारे में आपने बहुत कॉन्शियस होना है, बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होना है, वो ये है कि डोंट्स वो हैं जो आपने नहीं करने। मतलब ये वो काम है जो प्रोहिबिटेड है, मना है। अगर आप ये काम Adsense के बाद करेंगे तो there is a chance your Adsense might get banned and you know email address. सबसे पहला और सबसे ज़रूरी चीज़ वो ये है कि आपकी एक वेबसाइट है, आपने उसके ऊपर एडवर्ड लगा लिया, आप अपनी वेबसाइट पे जो एड लगा है कभी भी खुद क्लिक ना करें। यानी मैंने अपनी वेबसाइट पब्लिश की, मैंने ब्लॉग जिस तरह हमने अभी क्रिएट किया है, मैंने उसको पब्लिश कर दिया, Adsense उस पर लगा दिया, तो साइकोलॉजिकली बीइंग इम्पेशेंट, मेरी पहली कोशिश ये होगी कि क्योंकि मुझे पता है कि मेरे रेवेन्यू उस वक्त ज़्यादा होगा जब नंबर ऑफ क्लिक्स ज़्यादा होंगे, तो पहली चीज़ मेरे दिमाग में आएगी कि वाई टू वेट, आप खुद ही क्लिक करना शुरू कर देंगे एडवर्ड के ऊपर। जस्ट बी पेशेंट, थोड़ा थोड़ा तहम्मुल, थोड़ा हौसला, थोड़ा थोड़ा टाइम लगाने दें, यानी और लोगों को क्लिक करने दें, खुद आपने क्लिक नहीं करना। इसका मैं आपको थोड़ा सा पर्सपेक्टिव ये बता देता हूं कि जब गूगल एडवर्ड नया बहुत नया नया आया था तो ऑब्वियसली डेवलपर्स भी मौजूद हैं, तो डेवलपर्स ने ऐसे ऐसे कोड लिख लिया था, ऐसा सॉफ्टवेयर लिख लिया था कि वो आपकी वेबसाइट पे कंटिन्यूसली खुद ही हिट करना शुरू कर देता था। यानी वो सॉफ्टवेयर आपने रन करके छोड़ दिया तो एडवर्ड पे क्लिक हो ही जा रहा है। अब वो फेक है एक्चुअली, वो गलत है, यानी उसको कोई बंदा नहीं देख रहा, उसको बॉट देख रहा है, कंप्यूटर देख रहा है, यूं समझें, तो विच इज रॉन्ग। तो एक्चुअल इंटेंट गूगल का ये है या एडवर्ड का ये है कि लोग इस पे क्लिक करें, ना कि आप करें और ना कि कोई मशीन करे। तो ये इसका बैकग्राउंड है। स्टेप नंबर वन है, इसको तो बिल्कुल आप लोग ध्यान से। स्टेप नंबर टू, आपने कभी भी जो एडवर्ड है उस पेज पे नहीं क्लिक करना जहां पे आपने किसी और जरिए से ट्रैफिक परचेज की हुई है। मतलब ये आसान लफ्जों में कि एडवर्ड तो एक तरीका है रेवेन्यू अर्न करने का जिसमें आप नहीं कुछ पे कर रहे, इसके अलावा आप क्लिक्स परचेज कर सकते हैं अपनी वेबसाइट के लिए। मतलब ये है कि आपने आपने पैसे दिए फॉर एग्जांपल फेसबुक को, आपने कहा जी डेली मुझसे एक्स अमाउंट लो और मेरी वेबसाइट पे X number of clicks daily आने चाहिए, फेसबुक विल गारंटी दिस या गूगल विल गारंटी दिस। तो अगर आपने ऑलरेडी एक जगह पैसे दे दिए हैं, आपको पता है लेट सपोज कि दस हजार क्लिक्स डेली आ रहे हैं, and you again you are being impatient, this is again a trap. Google know this thing, obviously उसको पता है कि आप उस पेज पे एड एडवर्ड लगा रहे हैं जहां पे आपने क्लिक जहां पे क्लिक परचेज किए हुए हैं, तो ये फेक है actually, again faking it out है, ये गलत है, ये सही नहीं है। ओरिजिनल कंटेंट ओरिजिनल लोग नहीं व्यू कर रहे, तो ये नहीं करना। तीसरी और बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो अमूमन हम लोग आप यूं समझें अनइंटेंशनली कर जाते हैं, तो पहली दो चीजें जो है ना वो ह्यूमन साइकी से बहुत करीब है, तो we do it them intentionally. तीसरी चीज ह्यूमन साइकी से थोड़ा सा आ, दूर है, but I mean we don't we don't do it intentionally, this is what I believe. वो ये है कि आपने जब एड बनाना है तो never ever use wording like click on ad.
या आप यूजर को किसी तरीके से बाउंड कर दें कि मतलब आपने वेबसाइट स्टार्ट हुई है, होम पेज आया है, आप कह रहे हैं click on ad to proceed next. मतलब आप ये सोचें कि आप अमेज़न डॉट कॉम आपने लिखा I am interested in buying something, और अमेज़न वाले मुझे कहें no, click on this ad, only then you will be proceeded to to purchase. यानी मुझे वेबसाइट में एंटर होने के लिए एड को मैं क्लिक करना है फोर्सफुली, या मैंने ऐसा कोई आई कैचर लिख दिया है कि जी क्लिक here on add, तो ये नहीं करना। रीजन कि आप यूजर को फोर्स नहीं कर सकते, you can not bound a user. Last point वो ये है कि गूगल की कुछ पॉलिसीज हैं regarding some some prohibited sites, regarding religion, regarding democracy, regarding freedom of speech और कुछ और साइट से रिलेटेड, तो वहां पे आप ऐड नहीं लगाएंगे। तो जस्ट रीड आउट देख, ये डोंट से ये नहीं करने। और जो डूज हैं वो बहुत सिंपल है, वो ये है कि this is what I do कि लेट सपोज आपने एडसेंस लगाना है तो पहले एडसेंस को तो समझ लें, मतलब थोड़ी रिसर्च कर लें, एडसेंस के पेज पे जाएं, डिफरेंट वेबसाइट्स पे जाएं, फोरम्स पे जाएं, लोगों के ओपिनियन सुने जो लोग यूज कर रहे हैं, क्योंकि it will the guys who are already using it ना, वो आपको बताएंगे कि क्या करना चाहिए। तो आई मीन जितनी इंफॉर्मेशन कलेक्ट हो सकती है ना वो करें। ये एक स्टेप नंबर वन है और बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप करेंगे तो आपको अंदाजा होगा। नंबर टू कि अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी वेबसाइट पे आए तो पहले उन वेबसाइट पे खुद जाना शुरू करें जो आपके इंटरेस्ट के हैं। For example I love to travel for example, और I love to follow football thing for example, तो मैं खुद भी बहुत ज़्यादा वेबसाइट्स पे जाके फुटबॉल से रिलेटेड, ला लीगा से रिलेटेड, चैंपियंस लीग से रिलेटेड या आप जर्नी ट्रैवलिंग के बारे में कि कौन सी वेबसाइट आजकल चल रही हैं जहाँ पे ट्रैवल प्लान आसानी से हो सकता है, कहाँ पे ट्रैवल करना चाहिए, इस तरह की, यानी जो मेरे इंटरेस्ट की है आपके इंटरेस्ट की हो सकता है डिफरेंट हो, तो उन वेबसाइट्स पे जाके विजिट करें ताकि आपकी कम्युनिटी बने। तो this is how how you expand your, यानी आप किसी वेबसाइट पे जाएंगे तो देयर इज अ चांस कि लोग आपकी वेबसाइट पे भी आएंगे। एंड लास्ट थिंग, कमेंट करें ब्लॉग्स के ऊपर, यानी एक एक फॉर एग्जांपल किसी और बंदे की वेबसाइट है, उसने कोई जर्नी से रिलेटेड चीज लिखी है तो कमेंट करें ताकि वो बंदा भी फिर आपकी वेबसाइट पे आए। तो दिस, इसको बोलते हैं attracting the, you know, attracting the user. So if I I sum up this whole AdSense thing. वो ये है कि आपकी वेबसाइट पे जब तक ओरिजिनल कंटेंट या क्वालिटी कंटेंट या उसके बाद जो ओरिजिनल यूजर्स हैं जब तक वो नहीं ना आएंगे ना, you won't you won't get earning, आप earning नहीं कर सकते। और जैसे मैंने आपको बताया है कि it will take some time, यानी आप ये कतन मत सोचें कि आपने अभी एडसेंस लगाया और अगली सुबह आपके अकाउंट में दो सौ डॉलर आ गए, और अगर दो सौ डॉलर नहीं आए तो आपने कहा कि ये सही नहीं है, गूगल एडवर्ड सही चीज़ नहीं है। It's wrong, it's a mindset issue, it will take some time, थोड़ा टाइम लगेगा। लेकिन इसमें जो प्लस पॉइंट है वो ये है कि आपकी ये साइलेंट earning है, यानी आपको खुद से नहीं कुछ पे करना, आपके अकाउंट में ऑटोमेटिकली पैसे आना शुरू हो जाएंगे। सिर्फ ये कि आपने नेटवर्किंग करनी है, लोगों के वेबसाइट पे विजिट करें, लोगों के ब्लॉग्स पे जाएं, फोरम्स पे जाएं, ताकि लोग आपको बेसिकली आपकी वेबसाइट पे आएं। You have to attract the user toward your website.